पूराने काउच यानि सोफे को अपने अपार्टमन में लेकर जा रहे थे इस कापल में लड़की का नाम सोफी होता है सोफी जोके अपने सारे काम कुद ही किया करती थी इसलिए वो इस काउच को ठीक करने वाली थी दोनों अपनी मेरिड लाइफ में काफी खुश थे और सिंपल जिनकी गुजार रही थे यानि इनकी फाइनेशली कंडिशन ना इतनी अच्छी थी और ना ही इतनी बुरी लेकिन जो सोफी के हस्बेंट के फादर थी वो बहुत रिच थे क्योंकि वो एक बिजनसमैन थे और वो एक बड़ी कंपनी के ओउनर थे लेकिन किसी रीजन की वज़ए से सोफी का हस्बेंट अपने फादर के साथ नहीं रहता था बलके वो सोफी के साथ एक हैप्य लाइफ गुजा रहा था फिर एक दिन सोफी केस्बेंट को पता चलता है कि उसकी फादर की डेथ हो गई है और उन्होंने अपनी सारी प्रॉपर्टी अपनी बेटे याली सोफी केस्बेंट के नाम कर दी और अब से उसके फादर की कमपनी वो ही चलाएगा इसलिए वो लोग अपनी पुराने जिन्दके को छोड़ कर इस न्यू लाइफ में शिफ्ट हो जाते हैं जहां पहले तो वो एक छोटे से अपार्टमन में रहा करते थे लेकिन अब रहने के लिए उनके पास एक काफी बड़ा और खुबसूरत घर है लेकिन जो सोफी होती है वो अपनी लाइफ में ये चेंजिंग लेकर जदा खुश नहीं होती क्योंकि अचानक से ही सब कुछ चेंज हो जाना थोड़ा अजीब तो था लेकिन अब क्योंकि उन्हें ऐसे ही जिन्दके को जारनी थी इसलिए वो अपनी इस लाइफ को एकसेप्ट कर लेते हैं सोफी पहले ही दिन घर में काम करने वाले दो सर्वेंट्स को काम से निकाल देती है क्योंकि पहले वो लोग अपना सारा काम अपने हातों से गिया करते थे वो इस जिन्दके के आदी नहीं थे इसलिए सोफी का हस्बेंट उसे समझाने के कोशिश करता है कि देखो तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था यानि तुम्हें उन सर्वेंट्स को निकालना नहीं चाहिए था क्योंकि ये पहले वाले घर की निस्बत बड़ा घर है इसलिए तुम सारे काम को अकेली मैनेज नहीं कर सकती हेल्प के लिए हमें कोई तो चाहिए होगा ना किसी की तो जरूरत होगी हमे सोफी कहती है कि मैं इन सब चीजों की आदी नहीं हूँ हमें अपने काम खुद करने चाहें और एवन अपनी मर्जी से हमें लाइफ को जाने जाए उनकी जिन्दकी में चेंजिंगी वज़े से सोफी के हिस्बेंड की लाइफ पर भी काफी फरक पड़ा था क्योंकि अब इतनी बड़ी कमपनी उसे ही समाली थी कमपनी की सारी responsibilities उस पर हे थी इसलिए सारी condition को देखते हुए वो tension में हो जाता है और सोफी भी घर के काम को अकेले manage नहीं कर पा रही थी सोफी का husband ये बात कमपनी में काम करने वाले उसके एक friend को बताता है जिस पर वो कहता है कि इस मसले का मेरे पास एक हल है असल में उन्हीं की कमपनी में एक scientist भी था और even उस scientist के father भी इसी कमपनी में ही काम करते थे और उस scientist ने recently कुछ ऐसे robots बनाए जो बिलकुल इंसानों जैसे ही थे उन्हीं देख कर कोई भी पैचान नहीं सकता था कि वो robots हैं या फिर इंसान और ये robots हर वो काम करते हैं जो इनसान भी करते हैं अब क्योंकि सूफी के husband को कोई ऐसा person चाहिए था जो सारे काम करे इसलिए वो सूफी को भी अपनी कमपनी में लेकर आता है और कहता है कि उन सब robots में से कोई एक robots वो जूस कर ले उन robots की लोग देखकर सूफी भी काफी हैरान रह जाती है क्योंकि वो बिल्कुल इनसानों जैसा लोखी दे रहे थी मेंवाइल वो एक robots को अपने पास रखने काड़िस लेते हैं और इस robots का नाम हैंडरी था फिर वो scientist जिसने इन robots को बनाया था वो सूफी और उसके husband को यकीन दिलाता है कि ये robots खतरनाग नहीं हैं और ना ही आपको कोई नुकसान देंगे बल्कि ये काफी अच्छे और useful हैं और इस बात को प्रूफ करने के लिए वो हैंडरी यानि उस robots से सूफी के husband का जूता लिक करवाता है यानि इसका मतलब ये है कि वो इनसान की हर अच्छी बुरी बात मानेंगे अव वैसे तो ये हैरत वाली बात है लेकिन फिर भी वो हैंडरी को घर ले आते हैं हैंडरी जो के अपने काम में अच्छी परफॉमस दिखा रहा था और वो अकेला ही घर का सारा काम करता था जिससे उन लोगों की काफी हैल्फ हो जाती थी और एवन जब सूफी का husband उस रोबोट यानि हैंडरी से बात करता था तो वो उसका बुत अच्छी से जवाब देता था इसलिए वो सूफी की husband को काफी अच्छा लगता था क्योंकि उनके लिए हैंडरी परफेक्ट था किसे इनसान से कम नहीं था और फिर सूफी का husband अपने दिल की सारे बाते हैंडरी से इशियर करता था दूसरे दिरफ सूफी को भी पहले पहले हैंडरी अजीब भी लगता था लेकिन फिर टाइम के साथ साथ वो उसे भी अच्छा लगने लग गया वो हैंडरी के साथ टाइम गुजारती थी अपने फिवरेट बुक्स उसके साथ बढ़ती थी हैंडरी भी उनके साथ काफी खुश था काफी गूल मिल गया था उनके साथ असल में उसे ऐसे सेट अप किया था कि अगर उसके ओनर खुश होगे तो वो भी खुश होगा और उसको बनाने का मकसद यही था कि वो अपने ओनर्स को खुश रखे उनका सारा काम करे और उनकी हर बात माने अब जहां पहले सोफी और उसका हैस्बेंट अपनी लाइफ में डिस्टर्ग थे अब उनकी लाइफ भी नॉर्मल हो गई थी फिर एक दिन सोफी हैंडी से प्यार, इंसानी फिलिंग्स और इंसानी एमोशन जैसे बात ही पूछती है तो वो काफी अच्छी से इसका रिपलाई करता था काफी अच्छी से एक्स्प्लेन करता था कि प्यार किया है, इंसानी फिलिंग्स किया है, इमोशन किया है और उनमें फरक किया है ये देखकर सूफी का हैस्पेंड हैंडरी को मना करता है कि तुम इन बातों में मत पड़ो क्योंकि तुम बागे दूसरे काम काफी अच्छी से कर लेते हो इस लाइफ में आने के बाद सूफी का हैस्पेंड इतना ज्यादा बिजी हो गया कि वो सूफी को टाइम ही नहीं दे पाता था और फिर सूफी के हैस्पेंड ने काफी बार नाटिस किया और उसकी reality हमेशे याद ही रखता था कि वो रोबोट ही है, कोई इनसान नहीं लेकिन सोफी तो हेंडरी को इनसान की नजर सही देखती थी क्योंकि उसमें इनसानों जैसे सारी feeling, सारी emotions और सारी बाते पाई जाती थी और इसी वज़े से वो हेंडरी से काफी impressed भी थी, लेकिन ये बात सोफी की husband को पसंद नहीं आती और वो सोफी को काफी समझाने की कोशिश करता है कि देखो उसे इनसान मत समझो, वो इनसान नहीं है, वो रोबोट है और उसकी साथ ऐसे trade मत करो कि वो एक इनसान है, क्योंकि उन्हें पहले ही बता दिया गया था कि वो हेंडरी को जैसा माहूल देंगे यानि हेंडरी की साथ जैसा trade किया जाएगा बदले में वो वैसे ही trade करेगा और अगर उन्होंने हैंडरी को इंसान समझ लिया तो वो भी खुद को इंसान ही समझने लगेगा लेकिन सोफी अपने हिस्बेंट की बात नहीं मानती क्योंकि हैंडरी तो बिलकुल इंसानों की तरह ही था परफेक्ट था अपना काम अच्छी से करता था और जैसे इनसान गलती करते हैं, वो गलती नहीं करता था पिर एक रात सोफी को कुछ आवाज्य सुनाई देती हैं इसलीए वो हैंडरी को इसकी जगह पर देखने जाती है रेकिन वो वहाँ पर नहीं होता और दरवाजा खुला था और फिर सोफी देखती है कि हैंडरी गर के गार्डन में लेटा हुआ है और जब वो उसके पास जाती है तो उसे रिलाइज होता है कि ये तो कोई ड्रेम देख रहा है अब रोबोट में ये कॉंसेप्ट काफी उनीक और काफी अजीब था इसलिए सोफी का हैस्बेंड हैंडरी को जगाता है और वो उसे दुबारा से घर के अंदर ले जाते हैं पिर अगली दिन वो साइंटिस्ट को इस प्रॉब्लम के बारे में बताते हैं कि आदी रात को हैंडरी गर के गार्डन में चला गया था इसलिए वो scientist उनके घर आता है और Henry को चेक करता है और वो लोगों को बताता है कि Henry में कोई problem नहीं है ये एक चुटा सा fault या फिर error था जो हर computer robots में आना एक normal बात है और next time ऐसा नहीं होगा आपको ऐसी शिकायत नहीं होगी सूफियो scientist को ये बात भी बताती है कि मैंने तो इसे dream दिखते हुए भी notice किया है जिस पर वो scientist कहता है कि Henry आपके साथ पिछली काफी दिनों से रह रहा है इसलिए उसने आपके बारे में कुछ सोचा होगा और उसमें कुछ emotions, कुछ feelings भी create हो गई है अब क्योंकि आपने Henry को इनसानों जैसी feelings दी इसलिए वो खुद को इनसान ही समझने लगा ये बात सुनकर सूफी का husband उस पर खुसा करता है कि ये सब कुछ तुमारी वजह से हुआ है तुम responsible हो तुम तो उसके साथ ऐसे react कर रही हो कि जैसे वो सच मुझ कोई इनसान ही हो इसलिए उसमें ये error आया और अब से तुम बें सिर्फ यही समझोगी कि वो सिर्फ एक robot ही है एक machine है मस क्योंकि उसमें कोई feelings नहीं पाई जाती उसने बस वो ही करना है जो हमने उसे कहना है लेकिन Sophie Henry के बारे में ये नहीं सोचती थी और ना ही वो सोचने वाली थी और इस बात की वज़े से उन दोनों husband wife में नराज की हो जाती है इसलिए अब Sophie का husband Henry को समझाता है कि तुम मेरी wife से दूर रहो और ना ही तुम उसके साथ time spend करोगे और ना ही उसके साथ books पढ़ोगे ये सुनकर Henry Sophie के husband से पुछता है कि क्या मुझसे कोई गलती हो गई है जिस पर Sophie का husband कहता है कि जो मैंने तुम में कह दिया है तुम उस पर अमल करो आगे से सवाल मत करो नेक्स टे है Henry जब ये बात Sophie को बताता है तब Sophie नराज होकर घर छोड़कर चैनी जाती है अब Henry जोकि काफे intelligent था वो Sophie की husband को समझाने की कोशिश करता है कि आप husband wife में जो भी problems हैं वो मेरी वज़े से नहीं है और reality भी यही थी ये सब कुछ इस new life में आने की बात हुआ क्योंकि वो एक दूसरे से दूर हो गए एक दूसरे को ज्यादा time नहीं दे पा रहे थे और इसी वज़े से Sophie Henry की तरफ attract हो गई वो उसे अच्छा लगने लगा हलाकि वो जानती थी कि वो इनसान नहीं है और even वो हर वक्त उसके बारे में ही सोचती रहती थी उसके बारे में dreams देखती थी अब क्योंकि Henry इतना अच्छा था कि Sophie के husband को भी वो अच्छा लगने लगा था पिर एक दिन Sophie का husband उससे माफी मांगता है अपने behave पर और कहता है कि प्लीज जल्दी से घर वापिस आजाओ लेकिन Sophie को तो अब Henry अच्छा लगने लग गया था पिर एक दिन जब Sophie और Henry एक दूस्ते के साथ होते हैं तो Henry इंसानों जैसी feelings पाकर Sophie को कह देता है कि मैं तुम से प्यार करता हूँ ये बात सुनकर Sophie काफी हैरान रह जाती है और काफी डर भी जाती है क्योंकि वो पूरी तरह इंसानों की तरह ही ट्रेट करने लग दिया था Sophie इस बात से इतना ज़्यदा डर जाती है कि वो Henry को कहती है कि तुम वापिस चले जाओ जहां से तुम आए हो ये बात Sophie अपने husband के साथ भी share करती है कि Henry ने मुझे कहा है कि वो मैं से प्यार करता है ये बात सुनकर Sophie की husband को बहुत ज़्यादा गुसा आता है इसलिए वो Henry को जगा कर उसे जोर से स्लैब करता है और वो Henry को आफ कर देता है पिर वो साइटिस्ट को कॉल करता है कि अपने इस रोबोट को ले जाओ हमें इसकी जरूरत नहीं है इसने हमारी लाइफ को डिस्ट्रॉय कर दिया है प्लीज मुने डिस्ट्रॉय मत कीजिए मैं मानता हूँ मैंने गलती की है मैंने गलत कहा है आपको मैं शर्मिनता हूँ उसके लिए पताने उसमें कब इनसानी फेलिंग्स आ गई और उसे सोफी अच्छी लगने लगी और वो बहुत जल्द इस रोबोट यानि हैंडरी से जान चुड़वा लेंगे और इसके बाद फिर वो एक अच्छी नॉर्मल लाइफ गुजारेंगे फिर वो साइंटिस्ट हैंडरी को लेने आ जाता है लेकिन अब हैंडरी बात को इस तरह से फॉलो नहीं कर रहा था जैसे वो पहले किया करता था और वो उस साइंटिस्ट को ही बुरा भला कहता है कि ये एक जोटा इंसान है और यहाँ पर बहुत बड़ा राज रिवील होता है अब शुरू से ही हमने देखा कि हैंडरी कहीं से भी रोबोट नहीं लगता था वो बिल्कुल इंसान ही लगता था वो इसलिए क्योंकि सच में वो कोई रोबोट नहीं था बलकि वो इंसान ही था असल में सारा किया धरा उस साइंटिस्ट का था क्योंकि वो खुद को Robots का Maker माणता है और ये चीज उस Scientist के Father ने शुरू की थी उसने इंसानों को Perfect बनाने का Experiment किया था ताकि वो इंसानों को Perfect बना सके और वो परसे design कर सके कि ना तो वो कोई गलती करे और वो अपने कीपल की सारी पात माने और ये experiment कोई robots पर नहीं किया जा रहा था बलके चलते फिरते जिन्दा इंसानों पर किया जा रहा था उनका brainwash करके उन्हें अच्छी और काफी चीज़ें सिखाए और उन्हें एक perfect इंसान बनाने की कोशिश करता जैसा उसने Henry के साथ किया और जब Henry चोटा था उसने तब से हैंडी का brainwash करना शुरू कर दिया और उसे शुरू से यही सिखाया कि वो कोई इंसान नहीं है वो robot है लेकिन क्या ये कोई असान बात है किसी भी इंसान को बदल देना इसलिए जब वो सोफी और उसके husband के साथ रहने लगा तो उसकी इंसानी feelings बाहर रहने लगी लाइक उसका dream देखना, सोफी के लिए प्यार को feel करना etc और इसी वज़े से वो दोनों husband wife Henry की तरफ अट्रेक्ट होने लगे क्योंकि सच में वो इंसान है तो था इस बात की पता चलते ही पुलिस कंपनी के सारे लोगों को ले जाती है उन लोगों को जिने रोबोर्ट समझा जा रहा था अपनी experiment को destroy होता देख कर उस scientist का दिमाग खराब हो जाता है पाकल हो जाता है और इसलिए जो पुलिस officers उसे पकड़ने आ रहे थी वो नहीं मार डालता है बाद में वो Sophie और उसके husband को भी मारने की कोशिश करता है लेकिन यहाँ पर Henry उन दोनों husband wife को protect कर लेता है और वो उस scientist को ही मार डालता है तो Henry बहुत ज़दा दुखी हो जाता है और इसलिए वो suicide कर लेता है और अब वो सच में Sophie और उसके husband की जिंदकी से हमेशा के लिए चला गया पिर हमी कुछ सालों बाद का सीम निखाया जाता है जहां पर Sophie और उसके husband का अब एक बेटा है और उन्होंने उस बच्चे का नाम Henry ही रखा है क्योंकि वो Henry को बोले नहीं थे बल कि Henry उनके लिए हमेशा के लिए एक याद बन कर रह गया और इसी लिए वो Henry को पने साथ रखना चाहते थे इसी लिए उन्होंने अपने बेटे का नाम ही Henry रख दिया और यहीं पर यह मूवी खतम हो जाती है Thank you for watching